Hello and welcome to our channel. Uh, our today topic is size and location of India. तो आज समझेंगे हम जो इंडिया का साइज़ है और जो इसकी Location है वो क्या है, और इसके लिए हमारा सोर्स है जो नाइन्थ क्लास NCERT है, जो Chapter-1 है Geography का, तो उससे आज हम समझेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। अब पहले इस पैराग्राफ में कोई ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात तो नहीं है, सिर्फ यही कहा गया है कि जो सिविलाइजेशन है इंडिया सबसे एंशियंट सिविलाइजेशन है और पिछले पाँच दशकों से ये जो मतलब ग्रो कर रहा है, जो प्रोग्रेस कर रहा है ड्यूरिंग द डिस्प्लेसिंग, मतलब इत-, इसमें इतनी इंपॉर्टेंट चीज़ नहीं है, जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है वो आगे देखेंगे। अब इसकी Location देखिए, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है, क्रूशियल है, तो समझिए। जो इंडिया है वो है जो लैटिट्यूड है और Longitude, और अगर आपको लैटिट्यूड और Longitude कुछ भी समझने में प्रॉब्लम है तो आप मेरे चैनल पर जाकर सर्च कर सकते हैं, वहाँ पर मैंने Longitude और लैटिट्यूड पर एक वीडियो बनाई हुई है, उसके बाद आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो समझिए, जो इंडिया है वो लैटिट्यूड की बात हो रही है eight degree four minute north से लेकर thirty seven degree six minute north के बीच में लाई करता है, और जो Longitude है वो sixty eight degree seven minute east से लेकर ninety seven degree twenty five minute east के बीच में पड़ता है जो इंडिया है। और जो आगे कहा गया है कि जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है जो twenty three degree and half पर है या फिर twenty three degree thirty minutes north में है, वो इंडिया को ऑलमोस्ट थ्री, अ, टू, टू पार्ट्स में डिवाइड करता है। ऑलमोस्ट एग्जैक्टली की बात नहीं है, लेकिन ऑलमोस्ट, अ, टू पार्ट्स में डिवाइड करता है ये। और यहाँ पर जो अंडमान और निकोबार है, लक्षद्वीप है, वो है एक बे बे ऑफ बंगाल में है अंडमान एंड निकोबार। और जो अरेबियन सी है, एक मिनट क्लियर कर देता हूँ मैं इसे, जो अरेबियन सी में पड़ता है वो है लक्षद्वीप आइलैंड। ये भी दोनों इंडिया के पार्ट हैं। और अब समझिए इंडिया का साइज़, जो इंडिया का साइज़ है वो है three point two eight million square kilometre, यानी कि अगर हम इन्हें, अ, लाख में कन्वर्ट करें तो इसका जो उन बनेगा ऑलमोस्ट थर्टी, थर्टी लाख और ट्वेंटी एट थाउजेंड किलोमीटर, जो इसका एक्चुअल ऑलमोस्ट वैल्यू बनेगी स्क्वायर किलोमीटर। और अगर हम इसको कंपेयर करें वर्ल्ड से, तो इंडिया के पास जो मेनलैंड है वर्ल्ड की, तो वो है टू पॉइंट फोर परसेंट। पूरे जो वर्ल्ड की जो लैंड है उसमें इंडिया का कितना कंट्रीब्यूशन है, टू पॉइंट फोर परसेंट का। तो चलिए ये देखिए, आप इस मैप में देख सकते हैं कि ये रहा इंडिया, एशिया में पड़ता है, साउथ एशियन कंट्री है इंडिया, ऑस्ट्रेलिया, अफ्रीका, बाकी ये पूरा वर्ल्ड मैप है जो हम पढ़ रहे हैं आज इंडिया के बारे में। तो देखिए आगे समझिए कि जो इंडिया की लैंड है, जो लैंड टच होती है लैंड से या दूसरी कंट्री की किसी लैंड से, तो वो कितनी है? पंद्रह हज़ार दो सौ किलोमीटर जो लैंड है हमारी लैंड बाउंड्री है दूसरी कंट्रियों के साथ। और जो कोस्टल बाउंड्री है, यानी कि जो किसी सी में या ओशन से कनेक्ट होती है, वो कितनी है? सात हज़ार पाँच सौ सोलह पॉइंट सिक्स किलोमीटर। और इसमें जो अंडमान एंड निकोबार है या फिर लक्षद्वीप है, दोनों इसमें इंक्लूड है। इन दोनों को मिलाकर सात हज़ार पाँच सौ सोलह पॉइंट सिक्स किलोमीटर बाउंड्री है वो होती है। जो इंडिया है, इंडिया की बाउंड्री है जो यंग फोल्ड माउंटेन, यहाँ पर हिमालय की बात हो रही है, और mountain in the north west, जो नॉर्थ वेस्ट में हिमालय तक और साउथ में, अब ये इसको समझिए आप, जो साउथ में यानी कि जो ईस्ट साइड से है, यहाँ से 22 डिग्री लैटिट्यूड होकर गुजरती है नॉर्थ में, तो इसके बाद इंडिया क्या शुरू हो जाता है, यानी कि टैपर होना शुरू हो जाता है। टैपर का मतलब समझिए, ये देखिए, यानी कि ये आगे से पतला हो जाता है, तो इसे कहते हैं कि ये it begins taper in the 22 degree latitude के बाद इंडिया टैपर होना शुरू हो जाता है। इस पैराग्राफ में यही बात की गई है, ये देखिए, ये भी लिखा हुआ है। एंड एक्सटेंड टुवर्ड दी, और इंडियन ओशन तक ये एक्सटेंड रहता है। Divide it into two sea, जो डिवाइड करता है दो सीज को या टू सी को, एक है अरेबियन सी जो पड़ता है वेस्ट की साइड, और एक है बे ऑफ बंगाल जो पड़ती है ईस्ट की साइड। और अब आगे पढ़िए, जो लैटिट्यूड और जो लॉन्गिट्यूड एक्सटेंड है इंडिया की, वो है थर्टी डिग्री, जो इसमें डिफरेंस है, यानी कि ईस्ट टू वेस्ट और नॉर्थ टू साउथ, लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड में जो डिफरेंस है वो है ऑलमोस्ट थर्टी डिग्री, जो हम पहले भी पढ़ चुके हैं ऊपर। अभी हमने पढ़ा था कि लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड में कितना डिफरेंस है, तो वो हम पहले पढ़ चुके हैं। और आगे एक मैप आएगा, मैं उसमें भी एक बार आपको दिखा दूंगा कि कैसे ये थर्टी डिग्री का डिफरेंस है दोनों में, लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड में। तो चलिए आगे पढ़ते हैं। मेन ये हम पढ़ चुके हैं यहाँ से। और अब देखिए, जो गुजरात है और जो अरुणाचल प्रदेश है, उसमें लगभग दो घंटे का फ़र्क है, टू आवर्स का डिफरेंस है जो गुजरात और अरुणाचल प्रदेश है। और जो स्टैंडर्ड मेरिडियन ऑफ इंडिया है, जहाँ से हम पूरी कंट्री का टाइम मेज़र करते हैं, वो होकर गुजरती है 82 डिग्री हाफ नो ईस्ट या फिर 82 डिग्री 13 मिनट ईस्ट से होकर पास होती है। वो मिर्ज़ापुर है यूपी में, वहाँ से होकर गुजरती है, जो जहाँ से इंडिया का जो स्टैंडर्ड टाइम है वो मेज़र किया जाता है पूरी कंट्री का।
अब ये देखिए आप, India and the world. India, the Indian landmass has a central location between the East and West Asia, यानी कि जो एशियन कॉन्टिनेंट है उसमें अगर हम उसको दो पार्ट में डिवाइड करें, ईस्ट और वेस्ट, ईस्ट और वेस्ट, तो इंडिया की जो Location है वो इनके सेंटर में पड़ती है। अब आगे समझिए, The Trans-Indian Ocean route which connect the country in the Europe in the west and the country of the East Asian, यानी कि जो हमारी वेस्टर्न कोस्ट, कोस्ट लैंड है वो हमें यूरोप से और ईस्ट एशिया से कनेक्ट करती है, और जो हमारी, अ, ईस्ट की कोस्ट लाइन है वो हमें ईस्ट एशिया से और साउथ ईस्ट एशिया से कनेक्ट करती है। इसमें पैराग्राफ में यही बताया गया है, ये इसमें पूरा पैराग्राफ में यही बताया गया है। India is established in the West Asia, African and European, the South East and the East African from the East coast. ये मैंने आपको बता दिया है कि वेस्ट से कौन कौन से वर्ल्ड के पार्ट है उससे हम कनेक्ट होते हैं और ईस्ट से हम कौन से कौन से पार्ट से कनेक्ट होते हैं। Ocean as India has a indeed it is a Indian eminent position of the Indian Ocean. जो इंडिया की है क्या एक स्पेशल पोजीशन यानी एमिनेंट एक इंपॉर्टेंट पोजीशन है इंडियन ओशन में। तो अब ये देखिए, इंडिया है जो लैंड में सातवें नंबर की कंट्री है पूरे वर्ल्ड में, ये दिखाया हुआ है। यानी पहले नंबर पर है रसिया, दूसरे पर कनाडा, फिर यूएसए, चाइना, ब्राज़ील, ऑस्ट्रेलिया और फिर सातवें नंबर पर है इंडिया। जो हम पहले पढ़ चुके हैं कि जो इंडिया की जो बाउंड्री, कितनी बाउंड्री है, कितनी इसकी टोटल लैंड है और ये वर्ल्ड का 2.4 जो लैंड है वो कवर करता है। तो चलिए अब ये देखिए, जो मैंने आपको 30 डिग्री का जो डिफरेंस बताया था, ये आप यहाँ से समझिए, ये है वेस्ट से लेकर 68 और 7 मिनट से लेकर 97 डिग्री 25 मिनट, ये है 30 डिग्री का इन दोनों में डिफरेंस है। और यही thirty, thirty seven degree six minute से लेकर एट, एट डिग्री फोर मिनट तक ये, ये भी ऑलमोस्ट 30 डिग्री का डिफरेंस है, यही कहा गया था इसमें। लेकिन जो इसमें वो जो बताया गया था कि नॉर्थ से लेकर साउथ तक जो हमारी एक्सटेंशन है वो ज़्यादा दिखती है as compare to east to west. अब आगे पढ़ते हैं। अब जो ये इंडिया की Location है ये इसमें दिखाई गई है कि किस प्रकार से इंडिया, ये देखिए इस प्रकार से हम जो यहाँ से होते हुए ये यूरोप से कनेक्ट होते हैं और जो ईस्ट वेस्ट एशिया है इससे कनेक्ट होते हैं और इस, इस तरफ से हम साउथ ईस्ट एशिया और इनसे कनेक्ट होते हैं। ये हमारे सारे ओशियन रूट है, ये दिखाए गए हैं कि कहाँ से हम कौन से पार्ट से कनेक्ट होते हैं, इसमें सब कुछ दिखाया गया है।
तो चलिए आगे बढ़ते हैं। India contract with the world have the contribution but the relationship through the land route is much. यानी कि इसमें बताया गया है अगर आपने हिस्ट्री पढ़ी हो तो जो इंडिया का नॉर्थ ईस्ट वाला जो रीजन है वो हमेशा हमारे लिए वनरेबल रहा है। वहाँ से बहुत से अटैक हुए हैं, जो फॉरेनर जो आए हैं वो सभी सभी के सभी वहीं से आए हैं, नॉर्थ ईस्ट इंडिया से हमारे। यानी कि जो हमारे एंशियंट रिलेशन है वर्ल्ड के साथ वो कनेक्ट होते हैं नॉर्थ नॉर्थ वाली साइड, यानी कि लैंड से ज़्यादा कनेक्ट होते हैं। हमारे जो रिलेशन है वो जो ओशियन के थ्रू है वो बहुत कम है एज़ कंपेयर टू लैंड के मुकाबले। इसमें यही बात कही गई है, जो उपनिषद पंचायत ये भी बताया गया है कि कहाँ से पूरे वर्ल्ड से ये चीज़ें ले गई हैं, और बस यही है, इसमें कुछ ज़्यादा इम्पोर्टेंट इतनी बात नहीं है। तो अब देखिए जो इंडिया इंडिया नेबर्स है, अब उसके बारे में बात करते हैं। Indian occupy an important strategic position in the South East Asia. जो क्या है, एक इम्पोर्टेंट पोजीशन है इंडिया की जो South East Asia South East Asia है उसमें। इंडिया हैज़ 28, ये थोड़ा अपडेट कर लीजिएगा आप इसमें, जो हमारी कितनी यूनियन टेरिटरी है और कितनी स्टेट्स है। 9 यूनियन टेरिटरी और ये, हाँ ये आप वो कर लीजिए, आप इसको जब भी आप इसे पढ़ रहे हो जो भी करंट की चीज़ है वो आप इसको ध्यान रखिएगा कि कितनी स्टेट है और कितनी नहीं है। अब देखिए, क्योंकि अभी जम्मू कश्मीर भी वो हुए हैं, दो यूनियन टेरिटरी बनी है, उस हिसाब से आप देख लीजिएगा। India share its land boundary with the Pakistan and Afghanistan. जो अफगानिस्तान और इंडिया से जो लैंड बाउंड्री लगती है इंडिया की वो नॉर्थ वेस्ट से लगती है, और जो चाइना, नेपाल और भूटान से लगती है हमारी नॉर्थ से, और म्यांमार और बांग्लादेश से लगती है ईस्ट से। ये सब इसमें बताया गया है। Other south southern neighbours across the sea cross the two island country namely, अब इसके बारे में आगे पढ़ेंगे, इससे पहले आप ये मैप देखिएगा। ये इसमें इसमें जो इंडिया की पूरी पोजीशन बताई गई है, ये इसमें जो कोस्टल लाइन है, बाउंड्री लाइन है, ये सारी सारी बताई गई है। जो अभी हमने पढ़ा, जो पाकिस्तान, ये अफगानिस्तान है, ये पाकिस्तान, और इसे हमारी बाउंड्री इस तरफ से लगती है, यानी कि नॉर्थ वेस्ट से, और ये चाइना, नेपाल, भूटान, बांग्लादेश, ये, ये हमारी बाउंड्री टच होती है। और जो ये कोस्टल लाइन वाला एरिया है इस तरफ से ये है श्रीलंका, और श्रीलंका से हमारे श्रीलंका और एक मालदीव, ये रहा मालदीव, इसे हम इंडियन ओशन से कनेक्ट करते हैं। Indian by a narrow channel sea form a Pal Palk Strait, यानी कि जो श्रीलंका से हम यहाँ से एक बहुत ही नैरो चैनल है और यहाँ पर एक पलक स्ट्रेट है। याद रखिएगा, स्टेट के स्टेट भी आपके एग्जाम में कई बार पूछे जा सकते हैं, तो आप याद रखिएगा। जो पलक स्ट्रेट है, जो श्रीलंका और इंडिया के बीच में कौन सा स्टेट है, वो है पलक स्ट्रेट, ये याद रखिएगा। और एंड गल्फ ऑफ मन्नार जो इस, इस पे साउथ टिप पर है इंडिया की, Gulf of Mannar which Maldives island is situated on the south and the Lakshadweep island.
India has had a strong geographical and historical link with the neighbours. Look at the physical map of India. ये इसमें तो कुछ है नहीं खैर। तो अब ये चैप्टर कंप्लीट हो गया आपका। तो यही था कुछ जो इम्पोर्टेंट चीज़ें थी वो मैंने आपको साथ के साथ इस चैप्टर में से बता दी गई है। और ये काफ़ी NCERT का आपको भी पता है कि कितना महत्व है आपके एग्जाम में, कि, कि कैसे ये इम्पोर्टेंट है। तो थैंक यू फ्रेंड।